आते हैं। जय गुरुजी दीप्ति आंटी। सो मुझे लगता है कि हम एंड सॉरी बट मेरी भी पहले ऐसी थिंकिंग थी, जय गुरुजी स्वाति आंटी, कि you know जब तक मेरे पास कोई बड़ा इंसिडेंट नहीं होगा या जब तक मैंने कुछ बड़ा एक्सपीरियंस नहीं किया होगा तो फिर मैं कैसे गुरुजी का सत्संग शेयर कर पाऊँगी। मुझे इस चीज़ की you know बहुत जैसे कहते हैं एंजाइटी, घबराहट वाली फीलिंग होती थी। एंड इसी रीज़न की वजह से मैंने uh, सुनील अंकल और uh, कंचन आंटी से जब स्टार्टिंग में बात करी थी एंड उन्होंने मुझे बोला कि आपको मंथली करना पड़ेगा सेम डेट पे, uh, मुझे लगा कि I can't do it you know every month because मेरे पास कुछ uh, होना भी चाहिए कि मैं कुछ मतलब you know बता सकूँ, because उस टाइम पे हमारा दिमाग ऐसे चलता है कि अगर हमारा कुछ बहुत ही you know life changing experience हुआ है गुरुजी की प्रेजेंस uh, हमारी लाइफ में होने के बाद से, हम सिर्फ वो शेयर कर सकते हैं। uh, जैसे कि मैंने पहले भी बताया, गुरुजी से मैं इस ईयर ही एक्चुअली uh, मतलब मैंने मेरी जर्नी उनके साथ स्टार्ट हुई है फ्रॉम अबाउट अप्रैल एंड और May this year. So every day has been a learning for me, and I'm sure every day is a learning for all of us, whoever is Guruji sangat, because वो आपको छोटी-छोटी चीज़ें इतनी ज़्यादा you know अपने तरीके से एक्सप्लेन करते हैं कि आपको लगता है कि हाँ, एज you know हम as a normal human being we don't even think on those lines. So now um, मेरा माइंडसेट ये है that every day in my life, and I am sure every day in your lives as well, is an experience with Guruji. Sorry एक और चीज़ के लिए, because uh, मेरे पेरेंट्स भी जैसे बाद में मेरा सत्संग देखते हैं तो मुझे बार बार उन्होंने, स्पेशली my father, एक ही चीज़ बोली है दैट मैं बहुत ज़्यादा इंग्लिश में बात कर रही होती हूँ सत्संग के बीच में, सो I should, मतलब मुझे कोशिश करनी चाहिए कि मैं ज़्यादा हिंदी में बात करूँ, so I will try and do that, मतलब मैं वो करने की कोशिश करूँगी। um, uh, सो मैं आपको बताती हूँ, जनरली uh, जब हम you know कहीं जा रहे होते हैं, when we are on the road, तो अगर कोई सायरन बजती हुई एम्बुलेंस मुझे दिखाई देती है तो मुझे उससे बहुत ज़्यादा you know I feel very uncomfortable, मुझे बहुत घबराहट होने लग जाती है ये चीज़ सोच के कि इस एम्बुलेंस में कौन होगा इस टाइम पे, you know what is that person situation, उसके कौन से फैमिली मेम्बर्स उसके साथ होंगे, उनकी क्या थिंकिंग होगी। सो, um, ये लास्ट वीक की बात है, uh, मैं, मैं गुड़गांव में रहती हूँ and I had to go and meet somebody in Jangpura. So, uh, वहाँ पर जाते हुए, um, जो आपका, uh, ये क्या कहते हैं, uh, मेहरोली वाला जो, uh, टर्न आता है जहाँ से हम राइट लेते हैं छतरपुर जाने के लिए, uh, गुरुजी के bademandir, वहाँ पे मुझे एक you know ambulance सुनाई दे रही थी पीछे ही, मतलब कि हमारी साइड पे है, एंड उसका the siren was wailing like very very loudly. अब क्या हुआ था कि रेड लाइट थी एंड uh, चाहते हुए भी कोई मूव नहीं हो पा रहा था because you know we did not have like any space so to speak. मैं कॉन्स्टेंटली जब ऐसा अगर कभी देखती हूँ सायरन uh, बजती हुई एंबुलेंस, तो इंस्टेंटली मेरा होता है कि मैं guruji का मंत्र जाप चांट करना स्टार्ट कर देती हूँ और मैं प्रे करती हूँ guruji को कि प्लीज़ जो भी हो इस एंबुलेंस में इस टाइम पे आप प्लीज़ उनको ब्लेस करो। सो, मैंने एग्जैक्टली वो सेम चीज़ स्टार्ट कर दी। कोइंसिडेंटली you know फटाफट ग्रीन लाइट हो गई एंड uh, सारा uh, मतलब ट्रैफिक साइड पे हो गया सो that ambulance निकल के जा सके आराम से। जैसे ही आप uh, वो एंबुलेंस गई है लाइट क्रॉस करके, उसी वक्त right at that second I saw a white coloured butterfly just flew by. So that was an indication for me from guruji कि ओके, you know तुमने किसी और के लिए कुछ आपने होप uh, किया है कि किसी और की जो भी डिफ़िकल्टी प्रॉब्लम हो वो ख़त्म हो और I will do my best. तो ये एक इंडिकेशन थी मुझे कि हाँ guruji ने मेरी अरदास सुनी, guruji यहीं पे हैं, guruji is around us. Then this was थोड़े I think चार पाँच महीने पहले की बात है। Uh, मेरी जो डॉटर है she is four and half years old. So मैं अपनी डॉटर uh, को लेकर अपनी एक फ्रेंड के घर गई थी who lives in G K, and वहाँ से वापस आते हुए I don't know क्या हुआ, बट मुझे ना बहुत सिवियर चेस्ट में पेन होनी स्टार्ट हो गई। ओके, एंड मतलब ऐसी पेन थी जो मैंने कभी पहले एक्सपीरियंस नहीं करी। एंड मुझे the driver was there and मेरी बेटी जो है कार में वो यूजुअली मेरी ही गोदी में बैठती है। तो मुझे इतना स्ट्रेस ये चीज़ सोच के होने लग गया कि अगर you know by chance इस टाइम पे कुछ हुआ मुझे तो इसको कैसे मतलब कोई संभालेगा। एंड क्या था कि हम लोगों ने वापसी में जीके से bademandir रुकते हुए आना था। उस टाइम पे मंदिर बंद ही था, सो बाहर से ही हम लोग मत्था टेक के आते थे। तो जैसे ही हम लोगों ने छतरपुर के लिए वो लिया टर्न एंड मेरी पेन जो थी काफ़ी सिवियर होती गई, मैंने मंत्र जाप करना स्टार्ट, चांटिंग करनी स्टार्ट कर दी, ठीक है, कि मतलब बेसिकली कि guruji अभी मुझे घर जाने तक you know I should be okay because my daughter is with me. मैं करती गई चांट एंड धीरे धीरे slowly and gradually the pain started to subside. Okay, Like I have mentioned पहले भी बहुत सारी बार कि मेरा जो guruji के साथ रिलेशनशिप है, आई एम श्योर मेरे जैसे और भी लोग होंगे उनका भी रिलेशनशिप ऐसा ही होगा, बट मेरा एक actual I you know have a father daughter relationship with guruji. So अगर मुझे किसी बात से उन उनसे ज़िद भी करनी होती है, मैं वो भी करती हूँ, उनको कुछ भी बोलना होता है, मतलब मेरी conversation is going on with him every single minute of the day. So मैंने guruji को बोला कि प्लीज़ you know इस इस पेन को प्लीज़ आप अभी के लिए सबसाइड कर दो till the time I reach home and my family is there and everything. So आप बिलीव uh, करो कि जैसे जैसे मैं मंदिर के पास पहुँचती गई पहुँचती गई, the pain started to subside. And उसके बाद you know एक ही साथ में guruji ने मुझे दो कार्स दिखाई जिन पे uh, ऊपर तो लिखा हुआ था uh, पीछे की साइड पे guruji एंड Blessings ऑलवेज guruji. उसके अलावा the two cars that I saw, एक का नंबर था zero zero seven nine which comes to total of sixteen and one plus six is seven, and दूसरी कार जो थी वो था zero zero nine seven which is again nine plus seven sixteen and one plus six which is seven. So guruji के पास बहुत सारे तरीके हैं हमको अपनी प्रेजेंस कॉन्स्टेंटली फील कराने के। Um, मैंने एक और लास्ट टाइम चीज़ मैं आपसे शेयर करना भूल गई थी। सो uh, मैंने आपको ये बताया था कि मेरे फादर ने कैसे आकर you know guruji का जब हम uh, मंत्र जाप कर रहे होते हैं, जो प्रे कर रहे होते हैं, उनमें उन्होंने कैसे आकर बैठना स्टार्ट किया था। सो uh, मेरे फादर की साइड पे ना, like his side of the family, उनको थोड़ी सी सब आ, मतलब जैसे मेरी ग्रैंड मदर को थी, फिर मेरी ग्रैंड मदर के जो ब्रदर्स थी उनको ये प्रॉब्लम थी कि उनको थोड़ी सी हियरिंग इशू है एक uh, कान में हो जाता है, मतलब एट अ सर्टन एज। तो कुछ टाइम से my father was also feeling blockage in one of his ear and मतलब डॉक्टर्स को भी दिखा लिया, ऐसा कुछ निकल के भी नहीं आ रहा था, नथिंग वाज हैपनिंग। तो फिर हमने क्या करना स्टार्ट किया कि हम लोगों ने उधर कान के पीछे के हिस्से पे हम लोगों ने उनको अम, चंदन का टीका guruji को पहले लगा के फिर uh, मेरे फादर के कान पे लगाना स्टार्ट किया। And now it has been I don't know how many months कि टच वुड jaiguruji उनका एकदम कान is like absolutely fine now. So मतलब बेसिकली ये है कि आप जो डिफ़िकल्टी अपनी लाइफ की guruji के साथ शेयर करते हो, ऐसा होता ही नहीं है कि आपको उसका रिस्पॉन्स नहीं मिले एंड you know guruji आ, आकर आपको अपनी तरफ से अपनी प्रेजेंस ना फील करवाएँ। uh, एक और इंसिडेंट मैं बताती हूँ। Um, कुछ टाइम पहले आई थिंक पैंडेमिक की अभी जो लॉकडाउन हुआ था उसके बाद है, तो कभी ऐसे होता है ना कि आपने ऐसे कहीं टच किया ना आपको कुछ फील हुआ, तो मेरे लेफ्ट वाले कान के पीछे ना I just found कि जैसे दो गिल्टी जैसे हो जाती है, लम्प्स थे यहाँ पे कान के पीछे। एंड यू नो जनरली जब आप ऐसी कोई चीज़ सोचते हो या आपको आप रियलाइज़ करते हो कि ऐसा कुछ है तो च-, नहीं चाहते हुए भी आपके दिमाग में नेगेटिव बात ही आती है कि you don't know what it is. तो मैंने जाकर डॉक्टर को दिखाया था एंड द डॉक्टर सेड कि इसमें कुछ फिक्र करने की बात नहीं होती है, these are just like थोड़ा सा फैट डिपॉजिट हो जाता है, वैसे लम्प्स हो जाते हैं, so don't nothing to worry about at all. So any which ways बात वो ख़त्म हो गई थी वहाँ पे। Then I think about a few weeks back I realised, ऐसे ही टच करके देखा तो मुझे लगा कि वो जो है वो बढ़ गई है साइज़ में। अगेन जब ऐसी कोई चीज़ होती है then you you know tend to get paranoid कि अब ये बड़ा क्यों हो गया है साइज़ में, it was like you know way lesser पहले। तो आ, उसके बाद से अराउंड थ्री फोर वीक्स से मैं लगातार इधर चंदन का टीका लगा रही हूँ guruji को लगाने के बाद। एंड अब जो, um, जो लम्प का साइज़ है they, they both are still there but comparatively उसका साइज़ बहुत कम हो गया है। एंड I am sure कि you know eventually over a period of time वो बिल्कुल हट भी जाएगा, guruji एकदम ठीक कर देंगे उसको। और मैंने आपको, हाँ, so the lady who works in my house, she has been with us for the last fifteen twenty years. Sorry. So, uh, उनको वो भी ना guruji को फॉलो करना स्टार्ट हो गई हैं एंड उनके लिए भी मैंने <coughs> excuse me just one minute, sorry, so उनके लिए भी मैंने guruji की, uh, you know bracelet blessings and guruji का स्वरूप वाली ब्लेसिंग मंगा के मैंने उनको दी है। सो व्हाट हैपेंड, उनकी, uh, जो काम करती है मेरे घर में, उनकी जो बेटी है, <coughs> I don't know क्या हुआ अचानक से। <coughs> सो, जो काम करती है मेरे घर पे, उनकी जो डॉटर है उसका, फ़ोन आया था अराउंड, uh, आप सोचो फिफ्टीन ट्वेंटी डेज पहले। जय guruji आंटी, अंजू आंटी, रंजू आंटी, जय guruji. सो, uh, उनका फ़ोन आया था फिफ्टीन ट्वेंटी डेज पहले ये बताने के लिए कि जो, uh, वो लड़की की सिस्टर इन लॉ है, her father has gone missing. मतलब अचानक से ही, uh, बिल्कुल ही डिसअपियर हो गए, nobody knows where he is, उनके वेयर अबाउट्स का कुछ नहीं पता किसी को भी। So obviously you know there was a an issue of concern uh, कि एकदम से ऐसे somebody has just totally disappeared. So um, my uh, you know the lady who works in my house, she told her daughter कि आप फिक्र मत करो, बट वो सेफ होंगे एंड वो ज़रूर आ जाएंगे। एंड कल उन्होंने मुझे बताया है कि like after twenty days she was constantly charging chanting to guruji, okay, मंत्र जाप करी थी, बोल रही थी, प्रे कर रही थी कि उनको ढूंढवा दो ऑब्वियसली। Uh, तो कल उन्होंने मुझे बताया कि अराउंड फिफ्टीन ट्वेंटी डेज के बाद <clears throat> वो एकदम से आ गए हैं वापस। Another thing I would like to share, so um, जब अभी का जो लॉकडाउन चल रहा था उसके पहले मुझे कॉन्स्टेंटली बहुत ज़्यादा खांसी रहने लग गई थी, ओके, एंड मैंने चेस्ट स्पेशलिस्ट को दिखाया और <clears throat> चेस्ट एक्सरे एक्सरे वगैरह भी करवाया था, बट कुछ भी उसमें से निकल नहीं, you know we were not able to find out और figure out what was going on. So मेरा जो डॉक्टर था, जो मेरा फिजिशियन था, उसने बोला आपकी फुल एब्डोमेन का आप अल्ट्रासाउंड करवाओ। So you like okay that's fine, because chest से ऐसे कुछ नहीं निकल रहा था, nothing was, you know, he could not diagnose anything. So coincidentally जब हम लोगों ने फुल एब्डोमेन का अल्ट्रासाउंड करवाया तब <clears throat> we got to know that I have multiple stones. <coughs> Sorry, this was also again in April और मई, मार्च और अप्रैल दिस ईयर। सो वो मल्टीपल स्टोन्स थे, कभी मुझे कुछ ऐसा फील नहीं हुआ। एंड मेरी डॉटर जब जैसे 2017 में हुई थी तो उसके बाद अल्ट्रासाउंड जो हुआ है वो मैंने अभी करवाया था, जब मुझे अभी <clears throat> you know पता चली ये वाली चीज़। एंड उससे पहले मुझे कभी दर्द नहीं हुई कुछ भी, there was like I had no you know knowledge और इन्फॉर्मेशन कि ऐसा कुछ है भी। बट अल्ट्रासाउंड <clears throat> होने के बाद थोड़े टाइम के बाद you know मुझे कभी-कभी अजीब सी पेन होनी स्टार्ट हो गई। एंड uh, जब जैसे गॉल ब्लैडर में जो स्टोन्स होते हैं उसका it's like a well known fact कि कोई तरीका नहीं है उसका, आपको मतलब सर्जरी ही करवा के निकालनी पड़ेगी। You know if you have stones in your kidney then उसमें आप डिफरेंट मेडिकेशन लेके uh, वो स्टोन्स वॉश आउट हो सकते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली गॉल ब्लैडर का कोई ऑप्शन नहीं है। <clears throat> सो you know चार पांच ऐसे इंस्टेंसेस हुए थे वेर इन मुझे बहुत सिवियर पेन हुई। And there was also one instance wherein The pain was just not subsiding. Normally बोलते हैं जैसे आधे घंटे से दो घंटे तक के बीच में पेन सबसाइड हो जाती है अगर स्टोन्स की हो, लेकिन एक बारी क्या हुआ था कि it just kept going on for about five और सिक्स आवर्स और ऐसी सिचुएशन हो गई थी that we you know my family was wanting to take me into emergency to a hospital. वो समहाउ उस टाइम पे सबसाइड हो गई, thankfully I did not have to go to the hospital. But जब से अभी bademandir खुला है since you know the fourth of October, and that was the first time I ever went to bademandir for darshan, like from inside. उससे पहले मैं बाहर जा रही थी, बाहर से ही कर रही थी दर्शन, क्योंकि लॉकडाउन था, एवरीथिंग वाज क्लोज्ड। लेकिन अब जब से मैंने bademandir जाना स्टार्ट किया है एंड वहाँ का मैं लंगर प्रसाद खा रही हूँ, guruji की ग्रेस से मुझे वो पेन नहीं हुई। दो मैंने अभी तक अपना अल्ट्रासाउंड नहीं करवाया है, so I don't really know कि अब स्टोन्स हैं कि नहीं हैं, but you know that is something that guruji will obviously decide कि मुझे मतलब वो वैसे ही उसको हील कर देंगे और does he think that I need to undergo surgery और something like that. But thankfully शुक्राना guruji का कि मुझे बिल्कुल अभी you know पाँच छः महीने से बिल्कुल कोई ऐसा पेन नहीं हुई है, एंड जब से लंगर प्रसाद खाना स्टार्ट किया है तब से बिल्कुल भी नहीं हुई है। सो um, बस hopefully I will get an ultrasound done in the next couple of days and you know जैसे भी guruji की मर्जी होगी, जैसे भी guruji की इच्छा होगी वैसा होगा। सो जय guruji Manju आंटी। सो बीच में क्या हुआ था, मैंने आपको बताया कि मैं गुड़गांव में रहती हूँ एंड सिवियर पोल्यूशन की वजह से अभी जो एक um, थोड़ा सा रूल पास हुआ था, I think from twenty seventh और ट्वेंटी एट्थ नवंबर से लेके थर्ड दिसंबर तक आप uh, जो दिल्ली uh, मतलब अगर किसी ने गुड़गांव टू दिल्ली जाना था तो आपकी कार या डीजल और पेट्रोल की कार्स नहीं जा सकती थी, and it could only be you know battery operated cars और ई कार्स और whatever they call it, सिर्फ वो कार्स जा सकती थी। एंड उस टाइम पे मेरा एक दिन का <clears throat> guruji का ई पास की बुकिंग थी, but because of this reason we could not go. तो वो बीच में अराउंड दस दिन ऐसे हुए थे जिसमें मेरा एकदम you know मैं नहीं जा पा रही थी मंदिर, as in I could not go to Delhi because of this reason. तो ऐसे आपको अंदर से ना ऐसा फील होने लग जाता है, because मेरे लिए नाउ Going to guruji's bademandir is like a part of life. इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि मुझे you know कुछ अलग लगता है, बिकॉज अब ये मेरा इट्स मतलब become a ritual for me. अगर आप ऐसी कोई चीज़ जो कंसिस्टेंटली कर रहे हो, अगर किसी रीज़न की वजह से आपको नहीं करने को मिले तो ऑब्वियसली आपको बहुत उससे लगातार घबराहट होती है। So that was just you know like those ten days I felt that I am missing so much in life. But <clears throat> ऐसी सिचुएशंस में भी आपको guruji हमेशा एक चीज़ हमेशा याद दिलाते हैं दैट you know मेरे पास आपको फिजिकली या मेरे मंदिर में ऐसा नहीं है कि आप सब आओगे वहाँ पे सिर्फ तभी आपको you know uh, मैं मेरी प्रेजेंस फील होगी। I am around you all the time. Guruji हमेशा बोलते थे कि आप मेरे को सच्चे मन से याद करो and you will find me standing beside you, which is so true because you know as human beings हम जब मेरे साथ कोई बड़ी चीज़ होगी तभी मुझे यकीन होगा कि हाँ ऐसा कुछ है। That is how you know we as humans are, that हमारे को किसी भी uh, <clears throat> अपने अलावा किसी और के ऊपर फेथ और ट्रस्ट करना हमारे लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम की बात है। बट guruji के साथ तो सबसे बड़ी यही चीज़ है that you have to have complete faith and you have to just totally surrender. अभी I do have a very complicated situation that's going on right now. इससे ज़्यादा guruji ने मुझे नहीं you know permission दी कि मैं आपके साथ और डिटेल्स इसके शेयर कर पाऊँ। Uh, जो जब स्टार्ट, ये मैंने शायद अपने लास्ट सत्संग में भी बताया था कि जो चीज़ स्टार्ट हुई थी वो guruji के ही आदेश से हुई थी, उन्हीं की बताई हुई डेट पे वो चीज़ स्टार्ट हुई थी। लेकिन अभी इसका जो फाइनल आउटकम होना चाहिए वो नहीं निकल के आया। हाउएवर, जब भी मैंने इस चीज़ से रिलेटेड कोई भी बात करी है, कुछ भी सवाल पूछा है guruji से, तो मुझे उन्होंने हमेशा whatever I have asked, he has always given me an answer. So I am, uh, you know, मुझे मतलब इस बात का पक्का यकीन है कि uh, सिर्फ पेशेंस और waiting is what is needed and you know complete faith is what is needed, and वो इस सिचुएशन से भी मुझे बाहर निकालेंगे बिकॉज uh, <clears throat> जैसे हम ये चीज़ बोलते हैं कि you know guruji के किसी भी स्वरूप के ऊपर कुछ लिखना नहीं चाहिए एंड guruji कभी भी he was not in favour of publicity और एनी काइंड ऑफ प्रोपागेंडा और you know social media and all those things. अभी ऑब्वियसली सिचुएशन कोविड की वजह से ऐसे रही है कि बहुत सब you know everything has become virtual, जिसमें guruji के सत्संग भी वर्चुअल हुए हैं एंड जो अगर हम <clears throat> कलेक्टिव मंत्र जाप करते हैं, वो सब भी वर्चुअल हुआ है। तो मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रही हूँ, though I totally believe and hundred percent agree जो guruji बोलते थे कि उनके किसी भी स्वरूप के ऊपर आपको कुछ नहीं लिखना चाहिए, but, uh, you know it so happens that आप वो देखकर इतना मतलब यूज टू हो जाते हो, बिकॉज मेरे साथ आई डोंट नो ये चीज़ और कितने लोग एक्सपीरियंस करते हैं, बट मेरे साथ हमेशा ये होता है कि अगर मेरे दिमाग में कोई भी बात होगी ना, ऐसा एक बारी भी नहीं हुआ कि मुझे कोई guruji का स्वरूप नहीं दिखाई दे, इधर ऑन फेसबुक या इंस्टाग्राम या किसी सत्संग के फॉर्म में, जहाँ पे मेरी बात करी हुई है, जो भी मैंने अपने दिमाग में सोची है बात, उसका आंसर ना होए। You know, so much so that like I said कि हम ह्यूमन बींग्स ऐसे होते हैं कि हम अपने अलावा किसी और पे ट्रस्ट करना बहुत डिफिकल्ट है। अगर आप किसी डिफिकल्ट सिचुएशन में भी होगे तो आप बोलोगे कि इसका जो, अ, यू नो वे आउट है, इसका जो भी हल है ना, वो मेरे ही पास है, मेरी ही प्रॉब्लम है और सोल्यूशन भी मेरे ही पास है। But that is not true. Problem हमारी है, सोल्यूशन जो है वो सिर्फ guruji के पास है। एंड अभी तक उन्होंने मतलब like I said, whatever I have asked he has answered that. I am very sure कि इस प्रॉब्लम से भी मुझे वो बहुत जल्दी निकालेंगे, और कैसे निकालेंगे, किस तरीके से निकालेंगे, उसका मतलब आपको एहसास भी नहीं होने देते। मुझे कॉन्स्टेंटली ये वाले मैसेजेस guruji के दिखाई देते हैं दैट <clears throat> यू नो आपका faith when you are in a difficult situation, आपका फेथ डेफिनेटली शेक करता है। और जब ऐसा होता है तब, एंड मेरे साथ भी ऐसा होता है, मेरा फेथ भी डेफिनेटली शेक करता है। लेकिन आप सोचो कि उसी इंस्टेंट्स पे मुझे कोई ना कोई ऐसा मैसेज आ जाएगा जो मैं पढ़ूँगी, विच सेज फॉर एग्जाम्पल कि तुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तेरी प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होएगी, या तेरी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होगी, या जो तुझे सोल्यूशन चाहिए वो नहीं मिलेगा। वेट करो, सब्र करो और शुक्राना करते रहो और आपको आपकी हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिलेगा। आ, ये दिखता है मुझे बहुत ज़्यादा, ये दिखता है that whatever you have lost उससे कहीं ज़्यादा यू नो मैं, आ, तुमको दूँगा, इतना कि तुम बिलीव भी नहीं कर सकते। देन, आ, मैं काफ़ी सारे व्हाट्सएप ग्रुप में हूँ जो guruji के हैं। Obviously divine souls of guruji is also on WhatsApp. And, uh, कल किसी एक ग्रुप पे मैंने, uh, एक लेडी का, एक आंटी का सब सत्संग पढ़ा था, जिसमें उन्होंने लिखा था कि मेरी कुछ बहुत, अ, यू नो डिफ़िकल्ट सिचुएशन चल रही थी, बहुत डिफ़िकल्ट प्रॉब्लम थी, और अब मुझे ऐसा लग रहा था कि इस चीज़ का कोई एंड नहीं है। मतलब now my world has literally tumbled down in front of my eyes and अब मैं इस सिचुएशन से कभी बाहर नहीं निकल सकती।
एंड उसके बाद she wrote that एकदम कितनी मिराकुलसली guruji ने वो सिचुएशन चेंज कर दी और उनको उसमें से बाहर निकाला कि वो बाद में ये सोचती थी कि कब मैं कभी मतलब सच में ऐसी डिफ़िकल्ट सिचुएशन में थी भी कि ये सिर्फ मैंने अपने आप अज्यूम किया हुआ था। उसके बाद she had also mention that you know अभी भी there is one thing which is pending जो मेरे साथ you know मैं बहुत अच्छे से उस चीज़ से कोरिलेट कर सकती हूँ बिकॉज मेरी भी कोई चीज़ ऐसी है विच इज़ पेंडिंग, बट मुझे ये हंड्रेड परसेंट फेथ है कि guruji will you know take me out of it and he will take me out of it in a way जिससे मुझे लगेगा कि ये चीज़ है, ये डिफ़िकल्टी कभी एग्जिस्ट ही नहीं करी थी। हमें सिर्फ दो चीज़ें याद रखनी है, faith and surrender. Till we don't do that we keep saying, हम बोलते जाते हैं कि हमने हंड्रेड परसेंट सरेंडर कर दिया, हमने हंड्रेड परसेंट सरेंडर कर दिया, बट अगर ऐसा है तो why do we panic? Because हमने हंड्रेड परसेंट सरेंडर नहीं किया है। दैट इज़ द रीज़न हमें कोई डिफ़िकल्ट सिचुएशन इंस्टेंटली आ जाए हमारी लाइफ में, हम घबरा जाते हैं कि ये कैसे होगा, अब मैं इसमें से कैसे निकलूंगी, ये कैसे होगा। बट ये सब करते हुए हम ये चीज़ भूल जाते हैं कि इस प्रॉब्लम में भी आना guruji की ही मर्ज़ी थी हमें इस प्रॉब्लम में लेके आना, एंड हमें इस प्रॉब्लम से निकालना भी उनकी ही मर्ज़ी है। You know we often forget कि जैसे हम सोचते हैं कि यार मैं इतना अच्छा करती हूँ सबके लिए, you know I am very helpful, I help the needy, I help the poor, but मेरे साथ फिर कुछ क्यों गलत होता है। बट इस चीज़ में, इन सब बातों में हम ये भूल जाते हैं दैट जो भी मैंने अपनी पास्ट बर्थ में, पास्ट लाइफ में करा है, वो कहाँ से, वो कैसे कर, अब कटेंगे कर्म। मुझे तो नहीं पता कि what what all negative things did I do in my last birth. So now जब मैं आज इस जन्म में ह्यूमन फॉर्म में हूँ, इस ही जन्म में मुझे unfortunately or fortunately I have to go through uh, you know whatever I have done in my past. So um, आप कोई पर्टिकुलर uh, टाइम मत सोचिए कि हम guruji से कब बात कर सकते हैं, कोई पर्टिकुलर शुक्राना करने के लिए आप किसी भी time you can talk to him while you are watching TV, while you are cooking, while you are you know just about listening to music और एनीथिंग एल्स। आप guruji से बात करो and he will always always make you know his presence felt.
वो एंड ऐसा कुछ भी नहीं है कि guruji अपनी एक संगत को दूसरी से ज़्यादा प्यार करते हैं। For him all his, uh, you know, all his children, all his devotees are one. And, uh, ऐसा कुछ भी नहीं है कि वो एक को दूसरे के ऊपर प्रेफरेंस देते हैं। But what you feel with guruji, uh, is based on your direct connection with him. मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानती हूँ, uh, जैसे मेरी कुछ फ्रेंड्स ही हैं, एंड, uh, जब मेरी जैसे guruji के साथ जब, uh, जर्नी स्टार्ट हुई थी, I know right Kanchan, Kanchan aunty, so, uh, जब मेरी guruji के साथ जर्नी स्टार्ट हुई थी एंड यू नो, uh, थोड़ा स्लोली एंड ग्रेजुअली जैसे मैं, मेरी जो भी guruji की Blessings होती हैं वो मुझे वंदना आंटी भेजती हैं, तो, अ, जैसे जैसे उन्होंने मुझे Blessings भेजी एंड स्वरूप यू नो मेरे घर पे guruji का स्थापित होने लगा, अ, मैं, अ, चंदन का टीका नॉर्मली हमेशा मैं ही करती हूँ, unless you know I am not available या ऐसा कुछ। तो क्या होता था संगत जी, जब जैसे स्टार्ट हुए, अभी भी होता है, इट्स नॉट कि उसी टाइम से था, अ, मतलब उसी टाइम होता था। कभी मुझे चंदन के टीके में, अ, गणेश जी दिखे हैं, कभी ओम, कभी हनुमान जी, कभी नंदी बैल, कभी Krishna ji. And Krishna ji also मतलब प्रॉपर, अ, यू नो पैर क्रॉस करके खड़े होके बांसुरी बजाते हुए। तो, अ, मेरी बहुत सारी फ्रेंड्स ऐसी हैं जो guruji से मतलब जुड़ी हुई हैं for the last couple of years, but उन्होंने कभी भी ये वाली चीज़ें एक्सपीरियंस नहीं करी जैसे मैं उनको बताती थी। <coughs> सॉरी कि यू नो मुझे ऐसा दिखता है और वो होता है। So it's all about your direct connection with guruji. आप उनसे 10 साल से भी जुड़े हो सकते हो, but <coughs> you know it's a possibility कि आपको वो कनेक्शन नहीं फील हो, बिकॉज guruji अपना एक बारी हाथ आगे करके कभी भी उसको पीछे नहीं करते। आप उनके साथ कितना डायरेक्ट कनेक्शन बनाते हो, आपकी टेलीपैथी उनके साथ कैसी है, that totally depends on you. And always remember कि वो हर एक सेकंड हमारे साथ हैं, वो कभी हमारा हाथ नहीं छोड़ते। इसीलिए, अ, यू नो हम guruji को ये बोलते हैं कि आप हमारा हाथ पकड़ो, बिकॉज मैं एज अ ह्यूमन बीइंग हो सकता है घबराहट में किसी रीज़न की वजह से <clears throat> आपका हाथ छोड़ दूँ, बट मुझे ये यकीन है, मुझे इतना फेथ है कि आप मेरा हाथ कभी नहीं छोड़ोगे। So, uh, I think I will end at that. जय guruji, शुक्राना guruji.